इसमें जो सांप्रदायिकवादी ताकतें हैं, जो बहुजन समाज को कुचलने वाली ताकतें हैं, जो दलित समाज को पीछे करने वाली ताकतें हैं, जो जो इस देश के धर्मनिरपेक्षता को खतरा पैदा करने वाली ताकतें हैं, जो आपसी भाईचारे को, अमनो अमान को खराब करने वाली ताकतें हैं, जो सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक रूप से देश की जनता को पीछे धकेलने वाली ताकतें हैं, उन ताकतों को इस बार सत्ता में ना आने दिया जाए। इस पर मैं समझता हूं मोदी जैसे और भी बहुत सारे बड़े-बड़े लीडर्स जो हैं वो इस देश के लोगों ने बहुत लोगों को धूल चटाई है। इस देश सभी वर्ग इनसे तंग है और परेशान है। केवल अगर कोई खुश है तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं, नरेंद्र मोदी की सरकार में मंत्री हैं और नोएडा की कुछ मीडिया है।
और जब लोकतंत्र पूरी तरह से खतरे में हो जाए तो एक ही रास्ता बचता है कि लोगों को या समाज को या जो लोकतंत्र बचाना चाहते हैं और जो संविधान बचाना चाहते हैं उनके लिए एक ही रास्ता बचता है कि वो समाज के पास जाएं।
जो मिशन 2024 है उसमें उन युवाओं को वही बात याद दिलाने की जरूरत है कि 2000 जो 14 में जो 20 साल का युवा था आज 30 साल की उम्र में जो है वो बेरोजगार है।
मोदी का विरोध ये है, देखो रेलवे बेच दी है, एलआईसी बेच दी है, एयरपोर्ट बेच दिए है, पोर्ट सारे पोर्ट बेच बेच चुका है। देश पे जो है पहले कितना कर्जा था चौदह में और आज की डेट में कितना इस देश पे कर्जा हो चुका है, आप ये देख लीजिए।
होगा, संविधान ना हटने पाए और वोट ना बटने पाए, ये हमारा कार्यक्रम रहेगा।
षड्यंत्र चलाया जा रहा है तो उस षड्यंत्र को फेल करने के लिए भी जागरूक लोग हैं और जागरूक लोग जो है ना उन लोगों के बीच में जा रहे हैं कि आप इस कुचक्र से बचें। वो मुहिम शुरू हो चुकी है। और।
दोस्तों नमस्कार, मैं विकास, आप देख रहे हैं justice tv India और इस समय मैं वसुंधरा में मौजूद हूँ। जिस तरीके से 2024 आने वाला है, इलेक्शन भी, इस समय बहुजन समाज के तमाम संगठनों ने मिलकर एक बड़ी मीटिंग वसुंधरा में बुलाई है। मुद्दा वही है कि किस तरीके से लोकतंत्र की सुरक्षा की जाए और जो संविधान है लगातार उसकी धज्जियां उड़ाई जा रही हैं इस देश में, उस संविधान को कैसे सुरक्षित किया जाए। तो ऐसे में तमाम सामाजिक संगठन के लोग मेरे साथ मौजूद हैं और उनसे बात करेंगे कि आने वाला क्या प्लान रहेगा और ऐसी क्या रणनीति अपनाई जाएगी कि वर्तमान सरकार को 2024 में रोका जाए। हरनाम सिंह जी हैं, क्या कहेंगे हरनाम सिंह जी, 2024 में आप किस तरीके से क्या प्लानिंग है जो बहुजन समाज जो है रोक पाएगा?
देखिए, आज जैसे कि हम यहाँ वसुंधरा गाजियाबाद में खड़े हैं और वसुंधरा बहुजन जागरूक मंच जो है उसने एक बहुत, उनके चिंतकों ने बहुत जबरदस्त एक मीटिंग बुलाई है और इस मीटिंग में भी आज वही तय हुआ है जो दिल्ली की मीटिंग में तय हम सब लोगों ने मिलकर सामाजिक संगठनों ने किया था कि मिशन 24 जो है इसमें जो सांप्रदायिकवादी ताकतें हैं, जो बहुजन समाज को कुचलने वाली ताकतें हैं, जो दलित समाज को पीछे करने वाली ताकतें हैं, जो जो इस देश के धर्मनिरपेक्षता को खतरा पैदा करने वाली ताकतें हैं, जो आपसी भाईचारे को, अमनो अमान को खराब करने वाली ताकतें हैं, जो सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक रूप से देश की जनता को पीछे धकेलने वाली ताकतें हैं, उन ताकतों को इस बार सत्ता में ना आने दिया जाए। इस पर सबने एक मत से मैं समझता हूं प्रण लिया है और उस पर काम करने के लिए सैकड़ों मीटिंग्स अब दिल्ली और एनसीआर में होनी शुरू हो जाएंगी और इस पर बहुत जोशो खरोश से सभी विसल ब्लोअर्स ने, सभी सिविक सोसाइटी के लोगों ने, सिविल सोसाइटी के लोगों ने काम करना शुरू कर दिया। इसी का आज यहाँ शुरुआत की गई है।
लेकिन देश में तो लगातार है कि मोदी है तो मुमकिन है, कैसे लड़ पाएंगे सर?
देखिए, ये नारा अटल बिहारी वाजपेयी और प्रमोद महाजन ने एक बार पहले भी दिया था 2004 में, और मिशन शाइनिंग इंडिया, भारत उदय, भारत उदय, भारत उदय कर रहे थे, और तब उनका भारत उदय और शाइनिंग इंडिया ऐसे धुल गया था जैसे सर्फ से लोगों ने धो दिया। इस देश में आज भी जमहूरियत का राज है, लोकशाही का राज है। ये देश कोई तानाशाह नहीं है कि यहाँ पर कोई लोग चीज थोप दी जाएगी। यहाँ एक गरीब के वोट की भी ताकत उतनी है और अमीर के वोट की भी ताकत उतनी है। और जब गरीब समाज का लोग, वंचित समाज का लोग, जब उसे पता है कि मैं लुट पिट रहा हूं, हमारे आने वाली जो पीढ़ियां हैं उनके लिए कितना बड़ा खतरा ये पार्टियां हैं, ये सत्तारूढ़ पार्टी है, तो उस वक्त जब वो जागरूक होकर खड़ा हो जाएगा तो मैं समझता हूं मोदी जैसे और भी बहुत सारे बड़े-बड़े लीडर्स जो हैं वो इस देश के लोगों ने बहुत लोगों को धूल चटाई है। इस देश की अगर जमहूरियत में आप इतिहास में देखोगे तो देश के बड़े-बड़े तानाशाह लोगों को जो सोचते थे कि वो कभी नहीं हारेंगे, उनको इस देश की जनता ने, वोटर्स ने धूल चटाई है।
लेकिन गरीब तो 5 किलो राशन से खुश है ना सर।
देखिए, यही बात तय करने के लिए कि कौन लोग खुश है कौन नहीं है तो खैर अभी पहले से तय नहीं हो सकता। और जो ये खाली एक जो नोएडा की मीडिया दिखा रही है कि सब खुश है, सब अच्छा है, सब चंगा है, इससे कुछ नहीं होगा। ऐसा ही इंडिया शाइनिंग में इन्होंने किया था, तब इन्होंने बताया था कि हम सब लोग पूरे देश में खुश हैं, और तब देश की जनता ने क्या जवाब दिया था? देश की जनता ने तब यूपीए गवर्नमेंट लाए थे। आज भी सेम उसी तरीके का माहौल है। देश का कोई वर्ग, चाहे वो किसान हो, चाहे वो जवान हो, चाहे वो दलित हो, चाहे वो आदिवासी हो, चाहे वो पिछड़ा हो, चाहे वो सरकारी कर्मचारी हो, चाहे वो प्राइवेट कर्मचारी हो, चाहे वो छात्र हो, सभी वर्ग इसमें इस वक्त आक्रोशित है, सभी वर्ग इनसे तंग है और परेशान है। केवल अगर कोई खुश है तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं, नरेंद्र मोदी की सरकार में मंत्री हैं और नोएडा की कुछ मीडिया है। सिर्फ केवल वो लोग खुश हैं। और वो एक ऐसा गुब्बारा फुलाया जा रहा है 400 पार, 400 पार, 400 पार, लेकिन अंदर से कहीं भी मैं समझता हूं मोदी जी बहुत घबराए हुए हैं और बहुत डरे हुए हैं। इसी डर और घबराहट और बौखलाहट का नतीजा है कि मोदी जी दूसरी पार्टियों के, विपक्षी पार्टियों के कहीं एक एक एमएलए को तोड़ रहे हैं, कहीं उनका कूड़ा कचरा जो पार्टियों में जिन्हें कोई पूछ नहीं रहा उनको बुला बुलाकर राज्यसभा के एमपीओ को दे रही है। आज सोचिए भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता कितने निरुत्साहित हो चुके होंगे, कितने कितने बेचारे परेशान होंगे, जिन्होंने तीस तीस चालीस चालीस साल आरएसएस बीजेपी में काम किया, आज उनके लिए भाजपा में कोई जगह नहीं है। आज जो कांग्रेस के लोग हैं, दूसरी पार्टी के लोग हैं, वो आज ज्वाइन करते हैं, कल उनको राज्यसभा मिल जाती है, आज ज्वाइन करते हैं, कल वो मंत्री बन जाते हैं। तो आप समझ लीजिए मोदी अगर आ रहे होते तो मोदी को दूसरी पार्टी के लोगों को आयातित करने की जरूरत नहीं थी, उनको राज्यसभा और उनको लोकसभा और उनको मंत्री बनाने की जरूरत नहीं थी। अगर वो जीत रहे होते तो वो अपने काडर पर ही भरोसा कर कर मैं समझता हूं उनको आगे बढ़ाने का काम करते।
जी, बैक दरवाजे से सरकार ने तमाम हक अधिकार जो है बहुजन समाज के खत्म कर दिए हैं, चाहे वो लेटरल एंट्री हो, चाहे वो रिजर्वेशन का मामला हो, लगातार जो है बहुजनों के हक अधिकार खत्म होते जा रहे हैं। तो कैसे लग रहा है आपको, एक तरफ सरकार जो है लगातार 400 पार की बात कर रही है, तो कैसे फिर बहुजन समाज जो है इस रथ को रोक पाएगा?
नहीं, ऐसा है कि अभी आज की डेट में जब से ये सरकार बनी है तो लोकतंत्र और संविधान दोनों के दोनों को खतरा पैदा हो गया है आज की डेट में। ठीक है, लोकतंत्र में जनता की सरकार होती है, जनता चुनती है, यानी गणतंत्र में साधारण आदमी छोटे पद से लेके राष्ट्रपति के पद तक को जनता चुनती है। ठीक है, आज वो लोकतंत्र ही खतरे में है, यानी कि लोकतंत्र के जो चार पिलर हैं, ठीक है, संसद है, कार्यपालिका है, मीडिया है, ठीक है, और चौथा जो है न्यायपालिका है। ये चारों के चारों को जो शासक है वो अपनी गिरफ्त में लेके अपनी बात मनवाना चाहता है। ठीक है, जब लोकतंत्र का जैसे विपक्ष है, जनता की आवाज विपक्ष उठाता है, ठीक है, या जनता की आवाज मीडिया उठाता है, या जनता की आवाज जनता पार्लियामेंट पे जो विरोध की जगह है प्रदर्शन की, वहां जनता करती है। जब तीनों चारों जगह ही नहीं करने दिया जा रहा तो इसका मतलब स्पष्ट है कि लोकतंत्र पूरी तरह से खतरे में है। और जब लोकतंत्र पूरी तरह से खतरे में हो जाए तो एक ही रास्ता बचता है कि लोगों को या समाज को या जो लोकतंत्र बचाना चाहते हैं और जो संविधान बचाना चाहते हैं उनके लिए एक ही रास्ता बचता है कि वो समाज के पास जाएं। ठीक है, जब भी लोकतंत्र खतरे में हुआ, लोगों को समाज के पास जाना चाहिए, समाज को जागरूक करके संगठित करना चाहिए कि लोकतंत्र बचाने के लिए, संविधान बचाने के लिए हमें समाज के पास जाना होगा। उसी की शुरुआत के लिए, उसी को बात को ध्यान में रखते हुए हम दिल्ली में और दिल्ली की वो गरीब शोषित पीड़ित जनता, चाहे एससी हो, चाहे एसटी हो, चाहे ओबीसी हो, चाहे माइनॉरिटी हो, चाहे सवर्णों में भी जो लोग लोकतंत्र के समर्थक हैं, जो संविधान के समर्थक हैं, वो इस मुहिम से जुड़ें और साधारण लोगों को तैयार करें, जनता को जगाएं। जनता अगर सामने आ जाती है तो लोकतंत्र बच सकता है, संविधान भी बच सकता है।
तो लग रहा है आपको दिल्ली, तो दिल्ली में ये मुहिम छेड़ने से क्या पूरे देश में जो विजय रथ है रुक जाएगा वर्तमान सरकार?
नहीं विजय नहीं, ऐसा है कि दिल्ली के लोग ही चिंतित नहीं है, चिंतित पूरे भारत के लोग हैं, सारे लोग चिंतित हैं। बस लोग शुरुआत की वेट कर रहे हैं और हो सकता है सब जगह शुरुआत कर भी रहे हो। तो हम यहाँ दिल्ली, क्योंकि दिल्ली देश की राजधानी है, सबकी नजर दिल्ली पे है, सबको दिल्ली में ही आना पड़ता है। और दिल्ली में एक और लाभ यह है कि दिल्ली में हर प्रांत के लोग हैं, हर भाषा के लोग हैं। अगर दिल्ली से शुरू होता है तो पूरे भारत में मैसेज जा सकता है, इसलिए ये हमारे लिए प्लस पॉइंट है।
हरनाम जी, एक सवाल है कि तमाम बहुजन लीडर हैं वो खामोश क्यों हैं? अभी देखिए हाल ही में जो लोग कहते थे कि मैं मर जाऊंगा, इधर नहीं जाऊंगा, पाले बदल लिए उन्होंने आते ही, तमाम लोग जो अपनी पार्टियां छोड़ छोड़ के अलग जा रहे हैं, कैसे देख रहे हैं इसको?
देखिए, इस देश की जनता जो है ना, मैं समझता हूँ कुछ शांत तो रहती है लेकिन वो मूर्ख नहीं है।
हम्म।
इस देश की जनता उन सब पाले बदलने वालों को भी देख रही है, इस देश की जनता जो सत्तारूढ़ पार्टी कर रही है उसको भी देख रही है, इस देश की जनता विपक्ष को भी निहार रही है। और जब सही समय आता है वो वोट की चोट करती है, और वोट की चोट का जब मार होती है ना, तो इसमें बड़े-बड़े शासक गिर जाते हैं, बड़े-बड़े निरंकुश भाग जाते हैं। तो ये आप इंतजार कीजिए, मुझे पूरी उम्मीद ही नहीं विश्वास है कि देश की जनता जो है वो बहुत जागरूक है, और जब वोट का समय आएगा वो बिल्कुल सही समझ से, अपनी परख से कौन उनके लिए ठीक है और कौन उनके लिए गलत है वो फैसला लेगी।
क्या कहें, देश में जो गारंटी चल रही है मोदी की, इलेक्शन कमीशन की गाड़ियां चल रही हैं, कैसे देख रहे हैं इसको आप?
देखिए, आज किसी एक मेरे एक मतलब मित्र से चर्चा हो रही थी, उसने एक बड़ी अच्छी बात कही, हम लोग आपस में कर रहे थे कि दो हज़ार, 2014 में इन्होंने जो है एक गारंटी दी थी कि हम हर साल 2 करोड़ रोजगार देंगे। 10 साल हो गए हैं। तो अभी हमारी चर्चा में एक यही हुआ आया कि जो 2014 में लोग पहले वोटर थे, युवा था, अभी वो मतलब अगर वो उस टाइम 20 साल का था तो आज वो 30 साल का हो गया है। अब उससे उनसे ये पूछा जाएगा कि आपको कितना रोजगार मिला। आज वो सारे के सारे बेरोजगारों की लिस्ट में है, उसमें सवर्ण भी हैं, उसमें बहुजन भी हैं, उसमें माइनॉरिटीज भी हैं, सारे लोग हैं। तो अभी जो हम ये जो मिशन 2024 है उसमें उन युवाओं को वही बात याद दिलाने की जरूरत है कि दो हज़ार जो चौदह में जो 20 साल का युवा था, आज 30 साल की उम्र में जो है वो बेरोजगार है। तो जो गारंटी रोजगार की, अभी आप ये बताएंगे मंदिर बनाया, अयोध्या में मंदिर बनाया, तो मंदिर जाने के लिए आपको पैसा चाहिए, पैसा, पैसा खर्च करने के लिए आपको पैसा खर्च करने के लिए आपको रोजगार की जरूरत है, और रोजगार इन्होंने खत्म कर दिया है। तो उस लिहाज से केवल हम, मैं ये कह रहा हूं कि ये जो युवा वर्ग है, अगर उसी को केवल रोजगार के उसमें हमने हम लोगों जगाने में कामयाब हो गए, तो जो भी आप रथ कह रहे हो वो रथ जो है ना वो ज्यादा आगे नहीं बढ़ने वाला है।
जी, कुछ और लोग भी जी क्या कहेंगे सर, जो अभी वर्तमान में पूरे देश में जो एक लहर चल रही है, अयोध्या में जिसका उद्घाटन भी हुआ, क्या उस लहर के आगे ये तमाम चीजें आप रोक पाएंगे?
देखो, ये देश जो है ना अनपढ़ों का देश है। इस देश में जो है यहाँ धर, जो धर्म के नाम पे जो है ना, धर्म के नाम पे पब्लिक को आप जो है ना जैसे मर्जी आप जो है ना गुमराह कर लो। अब मोदी जी का क्या काम है? यही तो काम है सिर्फ कि आप जो है केवल और केवल धर्म के नाम पे, हिंदू मुस्लिम के नाम पे जो है कुछ भी आप आतंक फैलवाओ, कैसे भी पब्लिक का बेवकूफ बनाओ।
तो ये मोदी का सबसे बड़ा वो है। और अगर मोदी जी कहते हैं कि लोग बाग कहते हैं मोदी है तो मुमकिन है, तो मोदी जो है ना इस बात का तो स्वतः हमारे कमी-, कमीशन, अ, इन-, जो इलेक्शन कमीशन इंडिया को स्वतः संज्ञान लेना चाहिए। बस किस ब्याह पे आप कह रहे हो कि भाई 400 पार हो जाएगी, कोई ज्योतिषी है मोदी? मोदी जी कोई ज्योतिषी है क्या?
हम्म।
कोई पंडिताई करते हैं क्या मोदी जी? अगर ज्योतिषी हैं तो बताओ कि भाई कैसे तुम चार सौ कौन सा काम कर रहे हैं?
काम कर रहे हैं सर, पन्ना, आप पन्ना प्रमुख से लेकर ऊपरी लेवल तक उनके तमाम
अरे पन्ना प्रमुख तो सारे पन्ने फटे पड़े हुए हैं इनके। आप कल कल को आप उससे, अ, क्या नाम अपने बैलेट पेपर से चुनाव कराओ और आप देखिए फिर मोदी के कौ-, कौन से 40 पार जाते हैं, 400 पार जाते हैं। ईवीएम का पूरे देश में, पूरे जन जन में ये है कि भाई आपका जो है ना, आप जो है इस ईवीएम की वजह से मोदी को वोट मिल रहे हैं। आज
नहीं, विरो-, विरोध का, विरोध का कारण क्या है? असल कारण क्या है विरोध?
असल कारण यही है कि आप जो ईवीएम से को हटाओ और, अ, बैलेट से चुनाव कराओ।
ईवीएम कारण है या कुछ और कारण है?
और क्या कारण हो सकता है ईवीएम से?
विरोध तो मोदी का विरोध क्यों सर?
मोदी का विरोध ये है, देखो रेलवे बेच दी है, एलआईसी बेच दी है, एयरपोर्ट बेच दिए हैं, पोर्ट सारे पोर्ट बेच, बेच चुका है। देश पे जो है पहले कितना कर्जा था 14 में और आज की डेट में कितना इस देश पे कर्जा हो चुका है, आप ये देख लीजिए। राइट सर? तो ये सब चीजें हैं, इसलिए मोदी का विरोध है। और हिंदू मुस्लिम धर्म की राजनीति करते हैं मोदी जी।
बहुत साहब लास्ट में तमाम जनता को क्या कहना चाहेंगे?
जनता को हम यही कहना चाहेंगे कि जनता के हित में लोकतंत्र और संविधान है, उसके माध्यम से ही जनता को रोजगार, शिक्षा, सुरक्षा, मकान सब कुछ मिला है और आगे भी ही मिलेगा। और आज ऐसी पोजीशन पे है कि जनता को ही खड़ा होना पड़ेगा, पब्लिक को ही खड़ा होना पड़ेगा इस संविधान बचाने के लिए और लोकतंत्र बचाने के लिए। तो हम पब्लिक में ही जा रहे हैं, पब्लिक के संगठनों के साथ जुड़ रहे हैं, उनसे निवेदन कर रहे हैं कि समाज को जगाओ और लोकतंत्र और संविधान को बचाओ। यही हमारा होगा। संविधान ना हटने पाए और वोट ना बटने पाए, ये हमारा कार्यक्रम रहेगा, ताकि हम इस संविधान को बचा सकें, लोकतंत्र को बचा सकें और इस सरकार को हटा सकें। ये हमारा प्रयास होगा।
क्या कहेंगे सर, तमाम बहुजन लीडरशिप है इस देश में, बड़े-बड़े नेता हैं, अगर वो सड़कों पे उतर आए तो शायद जिस ईवीएम को लेकर लोग विरोध करें, ईवीएम, लोकतंत्र सब कुछ बराबर हो जाएगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन वो लीडरशिप खामोश है। क्या कहेंगे सर? बड़ी-बड़ी पार्टियां हैं और कई तो मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं।
देखिए, ऐसा है, अ, अटल बिहारी वाजपेयी जी ने एक चीज कही थी और वो उसको याद करने की जरूरत है कि लोकतंत्र की चक्की जो है बहुत महीन पीसती है। ये जनता जो है सब कुछ देख रही है, देश की जनता बेवकूफ नहीं है।
अगर कोई षड्यंत्र चलाया जा रहा है तो उस षड्यंत्र को फेल करने के लिए भी जागरूक लोग हैं और जागरूक लोग जो है ना उन लोगों के बीच में जा रहे हैं कि आप इस कुचक्र से बचें। वो मुहिम शुरू हो चुकी है और जो बुद्धिजीवी लोग हैं वो इसमें लोगों के पास जा रहे हैं और उस कुचक्र से लोगों को बचाने का काम कर रहे हैं।
तो आपको लगता नहीं सर समय बहुत कम है, ये जो मुहिम आप लोगों ने अभी स्टार्ट की है सर, आपको नहीं लगता बहुत कम समय में आपने शुरू की है?
देखिए, समय कभी कम नहीं होता, ठीक है ना। दो दिन में जो है बाजी पलट जाती है और एक जो योजना बना के जो काम होते हैं ना, योजना जो है, एक कहावत है कि जो योजनाबद्ध तरीके से जो काम किया जाता है वो योजना बनाने के बाद बनाते ही आधा काम हो जाता है, ठीक है ना, और पूरा काम उसको लागू करने के बाद होता है। तो योजनाबद्ध तरीके से योजनाएं बनाई जा रही हैं, उसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा और निश्चित रूप से जो है इसके रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे।